नमस्कार मित्रों, मैं राजीव मिश्रा और आप देख रहे हैं स्वैच्छिक दुनिया न्यूज़ चैनल। आइए बात करते हैं इस वक्त की कुछ बड़ी खबरों।
गंगा वाटर रैली कानपुर से प्रयागराज तैयारी हेतु नदी मार्ग के रेकी दल अटल घाट से रवाना हुआ। गंगा वाटर रैली की तैयारी तथा नदी मार्ग के सर्वे के लिए आयुक्त कानपुर मंडल डॉक्टर राजशेखर ने हरी झंडी दिखाकर रेकी दल को रवाना किया। इस अवसर पर पुलिस उपायुक्त विजय धूल, मुख्य वन संरक्षक आयुक्त शिव शर्राप्पा, मुख्य विकास अधिकारी सुधीर कुमार, समन्वयक तथा सचिव नीरज श्रीवास्तव, अपर जिलाधिकारी वित्त जॉइंट मजिस्ट्रेट तथा सिंचाई विभाग के अधिकारी मौजूद रहे। इस अवसर पर आयुक्त डॉक्टर राजशेखर ने बताया कि कानपुर से प्रयागराज तक की प्रस्तावित रैली का मुख्य उद्देश्य प्राकृतिक गंगा नदी हैबिटेट का संरक्षण, गंगा नदी तट पर रोमांचक नदी पर्यटन का विकास को बढ़ावा देना है। कानपुर बोट क्लब के प्रस्तावित उद्घाटन कार्यक्रम के साथ नवंबर के चतुर्थ सप्ताह में प्रस्तावित गंगा वाटर रैली कानपुर से प्रयागराज के आयोजन से पूर्व कानपुर से प्रयागराज तक नदी मार्ग के सर्वे तथा समस्त मध्य मार्गीय जनपदों के गंगा तटों पर रैली के आगमन स्थलों में आयोजनों के लिए आवश्यक व्यवस्थाओं का निरीक्षण हेतु एक रेकी दल गंगा नदी के रास्ते, जिसमें सैंतीसवीं वाहिनी पीएसी कानपुर के प्लाटून कमांडर वीरेंद्र कुमार, शिव कुमार, सत्य प्रकाश, संतोष कुमार तथा बीसवीं वाहिनी पीएसी आजमगढ़ के प्लाटून कमांडर राम निरंजन तथा उत्तर प्रदेश कयाकिंग कनोइंग एसोसिएशन के धवन कुशवाहा साथ चल है। दूसरा रेकी दल सड़क मार्ग से रवाना हुआ, जिसका नेतृत्व देवपाल सिंह, सचिव उत्तर प्रदेश कयाकिंग कनोइंग एसोसिएशन तथा बोट क्लब अधिकारी प्रयागराज कर रहे हैं। कानपुर के विकास कार्यों के समन्वयक और कानपुर बोट क्लब के सचिव नीरज श्रीवास्तव ने बताया, गंगा वाटर रैली जिसमें लगभग 50 खिलाड़ी प्रतिभागी तथा लगभग 30 अन्य टीम मैनेजर इत्यादि होंगे। गंगा वाटर रैली पहला पड़ाव बक्सर जिला उन्नाव, दूसरा पड़ाव डलमऊ जिला रायबरेली, तीसरा पड़ाव कालाकांकर जिला प्रतापगढ़, चौथा पड़ाव श्रृंगवेरपुर जनपद प्रयागराज, पांचवा अंतिम पड़ाव प्रयागराज बोट क्लब प्रयागराज होगा। पाँच दिवसीय गंगा रैली के आयोजन से पूर्व नदी मार्ग का सर्वे आवश्यक होता है। इसमें नदी के रास्ते गंगा धारा का रूट, पानी का बहाव, पानी की गहराई और प्रत्येक सेक्शन के बीच में अल्प विश्राम के स्थल देखे जाएंगे। सड़क मार्ग से जाने वाला रेकी दल प्रत्येक जनपद के पड़ाव में रैली दल तथा अधिकारियों, तकनीकी दल के रुकने का स्थल, सांस्कृतिक कार्यक्रम आयोजन स्थल तथा व्यवस्थाएं, नदी तट की सफाई, सड़क से घाट के मार्ग की स्थिति इत्यादि देखेंगे।
डॉक्टर राजशेखर ने बताया कि मध्य मार्ग या जनपद उन्नाव, रायबरेली, प्रतापगढ़ तथा प्रयागराज जनपदों के जिलाधिकारियों ने अपने अपने जनपद के संबंधित उप जिलाधिकारी तथा पुलिस क्षेत्राधिकारी को निर्देश दे दिए हैं। उन्होंने बताया कि जिलाधिकारियों से समन्वय नीरज श्रीवास्तव कर रहे हैं। उन्होंने बताया कि सभी जनपदीय अधिकारियों से समन्वय हो गया है। संबंधित अधिकारी रेकी दल के आगमन पर घाट पर उपस्थित रहेंगे और सभी अपेक्षित व्यवस्थाएं सुनिश्चित करेंगे। कानपुर से संवाददाता अंशु कुमार की खास रिपोर्ट।
एक साठ बीस पच्चीस चौरानवे।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.